Hello friends, welcome to my channel. आज हम चने की भाजी बनाएंगे। यहाँ 250 ग्राम मैंने चने की भाजी ली है। 10 से 12 लहसुन की कलियाँ हैं, दो अदरक के टुकड़े हैं, 10 से 12 ही यहाँ पर मैंने लाल खड़ी मिर्च ली है। इसे हम दरदरा पीसेंगे, साथ में नमक है। अब हम भाजी को तोड़ लेते हैं। हम इस तरह से ये भाजी को तोड़ लेंगे। इसे सिर्फ हमें पत्ती पत्ती यूज़ करना है, डंठल को हमें फेंक देना है। इसी तरह से ही मैंने ये सारी भाजी तैयार कर ली है और मैंने इसे अच्छे से धो लिया है और पानी को सुखा लिया है। अब इसे हमें लहसुन और लाल खड़ी मिर्च को दरदरा पीसना है। इसके लिए मैं जार ले लेती हूँ। अब जार में हम ये तीनों चीज़ डाल देंगे। आप चाहें तो इसे हाथ से भी कूट सकते हैं। मैं इसमें मिक्सर में पीस रही हूँ इसे। इसे मैंने दरदरा पीस लिया है। अब कढ़ाई लेंगे, इसमें दो चम्मच हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल थोड़ा ज़्यादा लगता है इस भाजी में, इससे इसमें टेस्ट अच्छा आता है, वरना ये भाजी सूखी सूखी बनती है। अब हम इसमें हमारा दरदरा कूटा हुआ वो पेस्ट ऐड कर देते हैं। पेस्ट डालते वक्त बस हमें इतना ध्यान रखना है कि ऑयल ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो ये पेस्ट जल भी सकता है। लाल हो चुका है, अब हम इसमें भाजी ऐड कर देते हैं। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं। नमक भी हमें इसमें हिसाब से ऐड करना है, क्योंकि भाजी में पहले से ही खार रहता है। तो हम नमक इसमें मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है। मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसे फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसे स्लो में ही 10 से 15 मिनट पकाएंगे। अभी इस भाजी में देखिए पानी है, इस पानी को हमें सुखाना है।
दस मिनट हो चुके हैं। अब देखिए ये भाजी में से पानी सूख चुका है और तेल निकलना स्टार्ट हो गया है। इसे हमें अभी पाँच मिनट और पकाना है।
फ्रेंड्स, आप इस तरह से एक बार इस भाजी को ज़रूर बनाकर देखिएगा।
फ्रेंड्स, यहाँ भाजी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है, अच्छे से तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। Thank you for watching friends.